Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए इस वीडियो में हम लोग जनरल नॉलेज से क्वेश्चन कर लेते हैं जीके से। तो देखिए जनरल नॉलेज से आपके क्वेश्चन 20 क्वेश्चन आपके अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी में जो आप BSc nursing entrance exam देंगे अभी 2024 में देंगे। अभी इसके एप्लीकेशन फॉर्म आए नहीं है, अभी अप्रैल के फर्स्ट वीक तक इसके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे। और देखिए AIIMS के लिए बीएससी नर्सिंग के लिए जो भी स्टूडेंट गर्ल्स अप्लाई किए होंगे बीएससी नर्सिंग के लिए, तो 10 क्वेश्चन आपका जीके से आएगा। तो एक क्वेश्चन 100% आपके बुक्स एंड आथर के ऊपर आएगा। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग बुक्स एंड ऑथर्स से रिलेटेड देखेंगे। और ये video number books and authors के लगभग पाँच वीडियो बनेगी, पाँच या चार वीडियो मान के चलिए, चार वीडियो तो बनेगी ही। तो चार में ये first video books and authors के ऊपर है। तो देखिए आप अच्छे से सब वीडियो पूरा देखिए, चीज़ें क्लियर होनी चाहिए और सिलेक्शन होना चाहिए। और जीके में लगभग बीस क्वेश्चन में आप पंद्रह प्लस क्वेश्चन आप सही करेंगे। तो देखिए ये वीडियो नंबर जीके की लगभग समथिंग में वीडियो नंबर लगभग या बारह तेरह नंबर होगा। प्लेलिस्ट में जाएंगे वो देखेंगे, वहाँ आइडिया लग जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन करते हैं और थ्योरी भी क्लियर करते हैं। ये जैसे यहाँ पे लिखा गया है बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक एक इनकी बुक थी गीता। ये देखिए गीता रहस्य, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, गीता रहस्य के किस किसकी बुक है, तो बाल गंगाधर तिलक की है। ऑथर्स क्या है, गीता रहस्य है, बाल गंगाधर तिलक। फिर उसके बाद यहाँ पे पूछा जाएगा, ये पूछा जा सकता है Bal Gangadhar Tilak famous magazine of Bal Gangadhar Tilak. ये देखिए बाल गंगाधर तिलक की फेमस मैगजीन अगर पूछा जाएगा तो केसरी। केसरी इनकी मराठी में थी और जो इनका मराठा एक था वो इंग्लिश में था। तो दो इनकी मैगजीन थी, एक केसरी थी, एक मराठा था। नेक्स्ट में ये देखिए, ये देखिए पंडित मदन मोहन मालवीय, इनकी एक मैगजीन थी, इनकी एक ये देखिए हिंदी वीकली मैगजीन आती थी, क्या नाम था उसका, अभयदया नाम था, अभयदुआ। और एक क्या था, एक देखिए मर्यादा नाम था और एक लीडर। तो इनकी जो हिंदी साप्ताहिक आती थी वो था अभयदिया, और एक हिंदी एक मंथ में आती थी वो था मर्यादा, और इंग्लिश डेली आती थी वो लीडर थी। ये किसका था, पंडित मदन मोहन मालवीय का। नेक्स्ट में ये देखिए रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर का आप बुक्स नेम्स देख लीजिए, होम एंड the world या फिर गीतांजलि या फिर गोरा, ये तीन तीन बुक्स देख लीजिए। ये रविंद्रनाथ टैगोर के की बुक है, मतलब उनकी ऑथर्स है ना ये रविन्द्रनाथ टैगोर। तो ये देख लीजिए उनकी बुक का नेम है कि रविन्द्रनाथ टैगोर की कौन सी बुक है, तो ये तीन बुक है, ये देख लेंगे। नेक्स्ट पे ये देखिए यहाँ पे, हाँ ये अभी देखिए अभी लेटेस्ट ये है, अभी तो इसके ऊपर मूवी भी बनी हुई है, फिल्म बनी हुई है। तो ये देखिए ट्वेल्थ फेल नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा ऐसे कि ट्वेल्थ फेल नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, who wrote the book twelfth fail. तो ये देखिए चेतन भगत द्वारा, विवेक रंजन अग्निहोत्री द्वारा या मे, मेहुल राय, मेहुल राय द्वारा या अनुराग पाठक। तो अनुराग पाठक ही करेक्ट ऑप्शन, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ट्वेल्थ फेल बुक जो लिखी गई थी ये अनुराग पाठक के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट में इसका देख लेंगे यहाँ ये ट्वेल्थ फेल, ये ट्वेल्थ फेल बुक की ये फ्रंट कवर ऐसा दिखेगा। नेक्स्ट में यहाँ कुछ चीज़ें क्लियर कर लीजिए। यह पुस्तक जो है ये ट्वेल्थ फेल बुक जो बनाई गई थी ना, ये किसके ऊपर बनाई गई थी? यह पुस्तक आईपीएस अधिकारी मनोज कुमार शर्मा के जीवन पर आधारित है, बायोग्राफी इनकी बनाई गई है, जो आत्मकथा इनकी टोटल इसमें इस बुक में दिखाई गई है। कौन आईपीएस अधिकारी थे, आईपीएस थे, आईपीएस रैंक के अधिकारी थे मनोज कुमार शर्मा के ऊपर। फिल्म निर्माता विधु विनोद चोपड़ा ने अनुराग पाठक के उपन्यास ट्वेल्थ फेल की कहानी पर फिल्म बनाई है, जो कि अक्टूबर 2023 में ही रिलीज हुई है। यह फिल्म एक छात्र के संघर्ष और जज्बे की कहानी है। भाई ये मूवी काफ़ी अच्छी मूवी है, उस छात्र, छात्र के संघर्ष और जज्बे की कहानी उसमें दिखाई गई है, तो वो मनोज कुमार शर्मा के ऊपर। तो दो तीन क्वेश्चन इसमें फ्रेम होता है, आप देख लीजिएगा। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ट्वेल्थ फेल के नामक बुक किसने लिखी थी, तो आप अनुराग पाठक लगाएंगे। फिर उसके बाद पूछा जा सकता है ट्वेल्थ फेल नामक बुक जो लिखी गई है किसके जीवन पर आधारित है, तो मनोज कुमार शर्मा पे। यह भी पूछा जा सकता है ट्वेल्थ फेल मूवी किसने बनाई थी, विधु विनोद चोपड़ा ने। और ये फिल्म जो बनी है किसके ऊपर बनी है, एक स्टूडेंट के ऊपर, क्या स्टूडेंट का क्या जज्बा है, क्या संघर्ष। नेक्स्ट में ये देखिए वेलकम टू पैराडाइज पुस्तक किसने लिखी है, ये देखिए वेलकम टू पैराडाइज पुस्तक किसने लिखी है, who authored the book welcome to paradise. तो welcome to paradise book Anushka Sharma ने, ये देखिए अनुष्का शर्मा, या फिर प्रियंका चोपड़ा, या फिर ट्विंकल खन्ना, या फिर करीना कपूर। तो इसमें तो अभिनेत्री का नाम दिया गया है जो एक्टर्स हैं बॉलीवुड, बॉलीवुड में, तो अनुष्का शर्मा, प्रियंका चोपड़ा, ट्विंकल खन्ना। तो ऑप्शन नंबर आप लगाएंगे ट्विंकल खन्ना, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है जो कि पूछा गया है काफ़ी बार। Believe what life and cricket taught me किस क्रिकेटर की जीवनी है? तो ये देखिए बिलीव, What life and cricket taught me, तो ये देखिए ये इंग्लिश में भी believe what life and cricket taught me is the biography of who is cricketer. कौन से क्रिकेटर हैं जिसका बायोग्राफी पे ये believe what life and cricket taught me ये बुक्स लिखी गई है। तो ये हैं M S Dhoni, M S D, Sachin Tendulkar या फिर सुरेश रैना या फिर सौरभ गांगुली। तो mister IPL, mister IPL किसको बोला जाता है? मिस्टर आईपीएल बोला जाता है सुरेश रैना को। तो ये Suresh Raina option C correct हो जाएगा। नेक्स्ट में ये देखेंगे इनका, अगर इस बुक की बात किया जाए कि ये देखिए बिलीव इनकी जो बुक है सुरेश रैना का, इसका फ्रंट कवर ऐसा ही है। अगर आप बुक परचेज करते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए काफ़ी बुक, बुक के बारे में यहाँ पे दिया गया है, तो ये आप देख सकते हैं, फर्स्ट पे देख सकते हैं believe what life and cricket taught me, Suresh Raina का 2022 में बुक ये पब्लिश हुआ था। प्लेइंग इट्स माई वे, ये देखिए ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है कि playing it's my way book जो है, बुक का नेम ये है प्लेइंग इट्स माई वे, ये सचिन तेंदुलकर की बायोग्राफी के ऊपर है, ये जीवनात्म कथा के ऊपर ये बनाई गई है ये बुक। उनका जीवन परिचय उसमें सब कुछ बताया गया है, सचिन पहले क्या थे, कैसे क्या चीज़, उनके स्ट्रगल के बारे में और चीज़ें उनके मोटिवेशन के बारे में प्रोत्साहित किया गया है। फिर उसके बाद टेस्ट, ये देखिए the test of my life, the test of my life की जो बुक है युवराज सिंह 2020 में ये बुक लॉन्च हुई थी, the test of my life. फिर उसके बाद ये देखिए ये सेंचुरी इज नॉट इनफ, ये सौरभ गांगुली की है। सौरभ गांगुली को दादा बोला जाता था क्रिकेट में, 2019 में ही आई थी। तो देखिए ये सेंचुरी, सेंचुरी मीन्स 100, जब क्रिकेट में कोई 100 रन बना देता है ना तो कहते हैं एक सेंचुरी लग गई, सेंचुरी मीन्स शतक होता है। तो ये सेंचुरी इज नॉट इनफ मतलब एक सेंचुरी अभी इनफ नहीं है, अभी और बनेगा। तो ये सौरभ गांगुली की बुक का नेम था। नेक्स्ट में नो स्पिन, नो स्पिन था शेन वार्न का था 2019 में। ये देखिए six machine, I don't like cricket I love it, ये है क्रिस गेल की ये बुक है। नेक्स्ट ये 281 एंड बियॉन्ड, यह है वीवीएस लक्ष्मण का, 2018 में ये बुक आई थी, वीवीएस लक्ष्मण की भी बुक है। नेक्स्ट में देखिए who is the authors of the book straight from the heart, straight from the heart book के आथर्स कौन है, लेखक कौन है? अम-, ये देखिए अमृता प्रीतम, राजमोहन गांधी या फिर कपिल देव। कपिल देव थे इस बुक के author, straight from the heart. तो ऑप्शन नंबर सी आप करेक्ट लगाएंगे। नेक्स्ट बुक की बात किया जाए तो who is the authors of the famous book a better India. A better India एक बुक्स का नेम है, उसके आथर्स कौन है?
एक बेटर इंडिया फेमस बुक है, किताब है, उसके उस ए बेटर वर्ल्ड, तो उसको ऑथर्स बताना है अजीम प्रेमजी, राजीव सिकरी, एन आर नारायण मूर्ति। तो यही थे, मूर्ति ही थे, तो ऑप्शन नंबर सी आप करेक्ट लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, which of the following book has been authored by Sachin Tendulkar. अब ये देखिए जो सचिन तेंदुलकर की बुक है उसके ऑथर्स जो हैं सचिन तेंदुलकर हैं, तो उस बुक्स का नाम आपको बताना है। Which of the following books, कौन सी बुक है जिसके ऑथर सचिन तेंदुलकर खुद हैं, तो वो बुक है प्लेइंग इट माई वे। अभी मैंने शुरू में ही बताया था playing it my way book जो है वो किसकी है, सचिन तेंदुलकर। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा, सचिन तेंदुलकर की खुद बुक है। Poverty and un British rule of India, ये देखिए ये किसने बोला था, ये किसकी बुक है, पोवर्टी, जो पोवर्टी मतलब होती है, क्या होती है, जो कहते नहीं पोवर्टी है, पोवर्टी मतलब गरीबी होती है, गरीबी and un British rule of India, ये दादा, दादा भाई नर, नरोजी, तो ये आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट में देखेंगे सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू का भी बुक है, ये देखिए ब्रोकन विंग या फिर गोल्डन थ्रेशोल्ड, ये दो बुक का नाम सरोजनी नायडू के नाम से याद रखिएगा। नेक्स्ट में देखिए ये देखिए annihilation, annihilation of caste, caste को ख़त्म करना, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, ये भीमराव अंबेडकर, तो ये इनकी बुक का जो फ्रंट कवर आपको दिख जाएगा एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। अगर पूछा जाएगा एनिहिलेशन ऑफ कास्ट नामक बुक के ऑथर्स कौन हैं, तो बी आर अंबेडकर साहब। तो ये देखिए इसमें आपको दिख जाएगा। नेक्स्ट पे ये देखिए प्रेमचंद्र की बुक भी यहाँ पे दिया गया है, प्रेमचंद्र की। तो यहाँ देखिए गोदान, गबन या फिर कर्मभूमि या फिर रंगभूमि। तो भूमि से दो बुक, एक यहाँ पे भूमि, एक भूमि यहाँ पे, और एक यहाँ पे गोदान और गबन, ये चार बुक आप याद करिएगा। ये प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद जो थे उनकी चार बुक है, गोदान, गबन और फिर, अ, यह देखिए कर्मभूमि और रंगभूमि। तो ये चार बुक का नाम याद करिएगा। Origin of life by natural selection, ये देखिए origin of life my by natural selection, my नहीं by natural selection. Origin of life जो ओरिजिन की शुरुआत हुई थी वो किसके द्वारा, बाय नेचुरल सिलेक्शन के द्वारा। तो ये बुक नेम किसने, ये तो बायोलॉजी में भी दिया गया है, origin of life by natural selection. जाइए, मैंने तो एवोल्यूशन पूरा चैप्टर बहुत शानदार और ज़ोरदार पढ़ाया और उसका क्वेश्चन एकदम शानदार लगवाया है। जाइए ना, क्वेश्चन लगाइए और देखिए। प्लेलिस्ट में जब जाइए ना, जब वहाँ पे वीडियो देखनी है ना, तो वो जो पुरानी वीडियो देखते हैं उस पर कमेंट करनी है, उस पर कमेंट करनी है और कमेंट करके जो उसमें क्वेश्चन पूछा जाता है उस क्वेश्चन का जवाब उसमें कमेंट बॉक्स में देना होता है। ये नहीं करना होता है कि मैं टारगेट प्रोवाइड करता हूँ डेली, आपको टारगेट भी इसीलिए प्रोवाइड कर देता हूँ व्हाट्सअप पे कि आप टारगेट जाएं, कंप्लीट करें और उसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका जवाब दें और जो वीडियो देखें उस पर भी रिप्लाई करें, कमेंट कुछ करें। समझ में नहीं आ रहा, समझ में आ रही कुछ तो चीज़ें बताएं ना, और नहीं चीज़ें आ रही हैं, क्लियर हो रही हैं तो फिर वही चीज़ें हैं कि रिवाइज करिए। और देखिए जो इसीलिए टारगेट प्रोवाइड किया जाता है कि उसको कंप्लीट करें और कमेंट करें, इसलिए नहीं प्रोवाइड किया जाता उस वीडियो को डाउनलोड कर लें और फिर उसके बाद नाचते घूमते रहें, तो इसलिए नहीं, उसको देखने के लिए। नेक्स्ट पे origin of life by natural selection, तो आप किस साइंटिस्ट लगाएंगे? ये चार्ल्स डार्विन लगाएंगे, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चार्ल्स डार्विन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने बोला था भाई कि जो ओरिजिन ऑफ लाइफ, जो लाइफ की ओरिजिन हुई थी वो किसके द्वारा? नेचुरल सिलेक्शन के द्वारा, नेचर के द्वारा ही सिलेक्ट किया गया था। नेक्स्ट पे देखिए, who wrote discovery of India, who wrote, ये who wrote discovery of India किसने लिखा था? डिस्कवरी ऑफ इंडिया भाई देखिए महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, एपीजे अब्दुल कलाम, बाल गंगाधर तिलक। अब इस क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करिएगा, चारों ऑप्शन में एक ऑप्शन आपका करेक्ट है। Who wrote, किसने लिखा था डिस्कवरी ऑफ इंडिया? तो चारों ऑप्शन में एक ऑप्शन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ज़रूर का मतलब होता है कि सभी स्टूडेंट को बताना है, तो बताइएगा अगर कुछ सही लग रहा है तो। अभी तक कुछ स्टूडेंट वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो प्लीज़ लाइक करें। हर एक बार मतलब हर एक क्वेश्चन, जितनी बार क्वेश्चन कराएं उतनी बार बोलें, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें, फिर मज़ा आएगा ना। मैं तो दो ही चार बोल बार बोलता हूँ, इसीलिए सोचता हूँ कि आप लोग शेयर करेंगे, चैनल को ग्रो करने में मदद करेंगे। सभी चीज़ें फ्री में मिल रही है, फिजिक्स केमिस्ट्री, फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी, बायोलॉजी भी, नर्सिंग एप्टीट्यूड भी, जीके भी, इंग्लिश भी, कुछ सब कुछ, लेकिन वही है फ्री में देना सही नहीं है, फ्री में ज्ञान अच्छा नहीं है भाई अब के ज़माने में। तो चलिए नेक्स्ट ईयर धमाका चलेगा, इस साल तो अभी प्रोवाइड की जा रही है। नेक्स्ट में who is the authors of the book the three mistake in my life. देखिए the three mistake in my life के ऑथर्स, बुक के ऑथर कौन है? तो ये बुक का नेम है the three mistake in my life, book है, किताब है, उसके ऑथर्स बताना है। रस्किन बॉन्ड, चेतन भगत, हाँ तो चेतन भगत ही हैं। क्या है? The three mistake in my life book के ऑथर कौन है? चेतन भगत। तो बी ऑप्शन करेक्ट करिए। द फेमस वर्क, ये देखिए द फेमस वर्क, ये देखिए ये क्या लिखा गया? Anand Math, Anand Math was written by, Anand Math जैसे ही आएगा ना आप अरबिंदो या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी लगाएंगे, रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर हाँ बंकिम चंद्र चटर्जी लगाएंगे। तो बी ऑप्शन आप करेंगे। आ, ये देखिए आनंद मठ, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये भी क्वेश्चन काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। National anthem, national anthem of Bangladesh Amar Sonar Bangla, ये जो नेशनल एंथम होता है बांग्लादेश का वो अमर सोनर बांग्ला वाज रिटन बाय किसने? अमर सोनर बांग्ला जो बांग्लादेश का नेशनल एंथम है किसने लिखा था? रिटर्न रविन्द्रनाथ टैगोर, सरोजिनी नायडू या फिर काजी नाजरुल इस्लाम या फिर तस्लीमा नार्जिन। तो इसका ऑप्शन कौन सा आप लगाएंगे? National anthem of Bangladesh Amar Sonar Bangal Bangla was written by. तो national anthem of Bangladesh, Bangladesh का जो नेशनल एंथम है अमर सोनर बांग्ला, ये रिटर्न मतलब रिटर्न लिखा गया था किसके द्वारा? रविन्द्रनाथ टैगोर, सरोजिनी नायडू, काजी नजरुल इस्लाम या फिर तस्लीमा नाजीरिन। तो ऑप्शन नंबर इसमें रविंद्रनाथ टैगोर ने ही 1905 ईस्वी में इन्होंने ये लिखा था। 1905 में रविंद्रनाथ टैगोर ये सॉन्ग के रूप में वहाँ पे नेशनल एंथम चलाया जाता है। नेक्स्ट ये देखिए, ये भी क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इस भी क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें। Made in India, made in India 75, made in India 75 years of business and enterprise के लेखक कौन है? ये देखिए बुक्स पूरा नेम है, who is the authors of, ये देखिए made in India 75 years of business and enterprises, ये पूरी बुक्स की नेम है। अब इसके आपको ऑथर्स लेखक बताने हैं, रघुराम राजन, दीपक मिश्रा, अमिताभ कांत या फिर एन सीताराम। ये देखिए कौन है? तो मेरे अकॉर्डिंग तो भाई अमिताभ कांत ही होने चाहिए। तो ऑप्शन नंबर आप सी लगाइएगा, सी आप ऑप्शन लगा सकते हैं, सी सही भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये देखिए, ये क्वेश्चन आप सॉल्व करने की कोशिश करिए। The golden year, the golden years, the many joys living of good long life पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the authors of the book the golden years. अब इतना जैसे ही दी गोल्डन ईयर्स दिखेगा आप क्या लगाएंगे? चेतन भगत लगा देंगे क्या? चेतन भगत ही लगाना पड़ेगा। The golden years Chetan Bhagat, option number first option आप करेक्ट लगाएंगे, चेतन भगत। नेक्स्ट में देखिए अंजय टू योगी, हाँ देखिए ये देखिए ये क्या लिखा गया है, अजय, अजय लिखा गया है। अजय टू योगी आदित्यनाथ नामक एक ग्राफिक उपन्यास किसके द्वारा लिखी गई है? तो यूपी के जो चीफ मिनिस्टर सीएम आदित्यनाथ योगी, जो योगी आदित्यनाथ जी हैं, इनकी एक ग्राफिक नोवेल टाई टाइटल दिया गया है Ajay to Yogi Adityanath has been written, किसके द्वारा लिखा गया है? By whom among the following. ये देखिए ये देखिए शांतनु गुप्ता, शांतनु गुप्ता, तो हाँ शांतनु गुप्ता ने ही लिखा था, तो ऑप्शन नंबर डायरेक्ट आप फर्स्ट करेंगे, आगे बढ़ने की कोशिश मत करिए, ये शांतनु गुप्ता ही थे, शांतनु गुप्ता, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए शांतनु गुप्ता, ये तो बुक्स पूरा बुक दिया गया है, शांतनु गुप्ता का फिगर भी है, शांतनु गुप्ता को आप देख सकते हैं, उनकी ये बुक का फ्रंट कवर ऐसा ही बनाया गया है। और ये देखिए शांतनु गुप्ता नीचे लिखा गया है, 101 लिखा गया है। यहाँ योगी आदित्यनाथ अजय टू योगी आदित्यनाथ बुक्स का नेम है शांतनु गुप्ता। तो ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, who was the authors of India, India of my dreams, who was the authors of India, India, who was the authors of India of my dreams, of my dreams, India of my dreams के ऑथर्स कौन है, इंडिया ऑफ माय ड्रीम्स। ये देखिए जे बी कृपलानी हैं, या फिर महात्मा गांधी हैं, या फिर गोपाल कृष्ण गोखले हैं, या फिर जवाहरलाल नेहरू हैं। कौन सा ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा, ये आप बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट है। Who was the author of India of my dreams, अब इसमें बताइए, इसमें आपका महात्मा गांधी करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन आप करेक्ट लगाएंगे, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इंडिया ऑफ माय ड्रीम्स ये महात्मा गांधी बोले थे, बी ऑप्शन करेक्ट लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, द्रौपदी मुर्मू, द्रौपदी मुर्मू क्राम ट्राइबल हेटर हिंटरलैंड या फिर टू रायसीना हिल्स के पुस्तक लेखक कौन है? Who is the authors of book Draupadi Murmu from tribal, ये देखिए हिंटरलैंड्स टू रेजिन हिल्स, यहीं से आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Droupadi Murmu from tribal hinterlands Raisina hills, ये जो Droupadi Murmu from tribal and royals hills पुस्तक जो है उसके लेखक कौन है? द्रौपदी मुर्मू, कस्तूरी रे, या फिर परवीन सिंह, या फिर गीता सिंह। तो बताइए इस बुक के लेखक कौन है? Droupadi Murmu from tribal hinterland to Raisina hills. तो बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए किसने लिखा था ये बुक, कौन लिखा था। तो ये से द्रौपदी मुर्मू ही, आप कौन सा ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन आप करेक्ट करके ज़रूर बताइए। ये देखेंगे, ये यहाँ पे कुछ एक्सप्लेन किया गया है। कस्तूरी रे द्वारा लिखित पुस्तक द्रौपदी मुर्मू ट्राइबल्स हिंटरलैंड के रायसीना हिल्स एक आदिवासी लड़की की यात्रा बयां करती है। तो एक कस्तूरी रे, तो ऑप्शन नंबर कौन सा इसमें लगाएंगे, इसमें ऑप्शन नंबर आपका बी ऑप्शन लग जाएगा, क्योंकि ये कस्तूरी रे एक लेडीज ये भी थी। तो इन्होंने द्रौपदी मुर्मू के ऊपर जो अभी इस प्रेजेंट टाइम में इंडिया के राष्ट्रपति हैं, तो उन्होंने एक ये कस्तूरी रे इनका नाम है, इन्होंने इनके ऊपर बुक लिख दिया। अब ये कस्तूरी रे क्या थी, इनके द्वारा लिखित पुस्तक द्रौपदी मुर्मू ट्राइबल हिंटरलैंड से रायसीना हिल्स एक आदिवासी लड़की की यात्रा बयां करती है, क्योंकि यह आदिवासी ही थी। तो पुस्तक में मुर्मू ने ओडिशा के मयूरभंज जिले में मयूरभंज जिले में अपने छोटे से गांव को छोड़ने से लेकर भारत का पहला नागरिक बनने, राष्ट्रपति बनने तक उनके संघर्षों को बताया गया है। तो इस बुक का ये पूरा फिगर है, फ्रंट कवर ये दिखा गया है। तो ये पूरी कहानी इसमें इनकी जीवनग्राफी, इनकी बायोग्राफी पूरी इस बुक में लिखी गई है। तो चलिए इतना हम लोग काफ़ी इस वीडियो में क्वेश्चन किए हैं, आपको चीज़ें समझ में आई हैं। तीन चार वीडियो और आ जाएगी, पूरा बुक्स एंड आथर की कहानी फिनिश हो जाएगी, एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, फिर हो जाएंगी। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किए हैं तो आप लाइक करें और चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में छः सात सौ वीडियो है वो पूरी रिवाइज करें। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जीके आपकी, तो ये सब चीज़ें फिनिश कर दी गई हैं, ख़त्म हो गया, पूरा सिलेबस ख़त्म है। आपको जाके पूरी वीडियो रिवाइज करनी है। तो ये देखिए, अब जितनी इंपॉर्टेंट टॉपिक जैसे कुछ कुछ माइनर्स जो इम्पॉर्टेंट हैं वो अगर रह गए हैं तो मैं एक एक वीडियो में करके करा दूंगा, तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। और देखिए दो सौ क्वेश्चन में आपका यहाँ पूछा जाएगा ना अटल बिहारी में, दो सौ क्वेश्चन में एक सौ साठ से कम नहीं सही होना चाहिए। और आप बीएससी नर्सिंग अगर एम्स का देने जा रहे हैं तो एम्स में तो सौ क्वेश्चन पूछेगा, ओनली एनसीईआरटी फॉलो करेगा ना, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जीके, तो वहाँ पर भी अस्सी नब्बे क्वेश्चन सही कर सकते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी तो एकदम धड़ाकेदार पूरी क्वेश्चन कराई गई है ना, एनसीईआरटी तो मैं कवर किया हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बस आपको उतना कितना करना है, जितनी वीडियो कराई गई सभी करने हैं। Thank you.